कि व्यक्तियों के बदलने के साथ लोगों के कल्यान के योजनाएं नहीं बदलनी चाहिए कि मेरी अभिक्षा है कि नई सरकार जन कल्यानकार योजनाओं को जारी रखेगी जो आने को प्रोजेक्ट हमने हाथ में लिये थे उनमें निरंतरता रहेगी उनको पूड़ा करने का प्यास करेगी और जो अपने वचन पत्र में उन्होंने जो वचन दिये हैं अब दस दिन मैं कर्ज माफ जैसे वचन उसमें है तो मुझे पूरा विश्वास है क्योंकि राहु जी ने का कि दस दिन में करने हुआ तो हम मुखमंत्री बदल देंगे तो मुझे विश्वास है क्यों इन सबको नहीं उनने का कि अगर दस दिन में अगर ये कोई मुखमंत्री नी करेगा तो मैं बदल देंगा तब यह उनका विश्वास है वो दे करें लेकिन उस कमिट्मेंट को जरूर जो जनता सकिया वो पूरा करेंगे विपक्ष भी ससक्त है एक सो नोव विधाय हमारे हैं और हम ससक्ते लेकर जिम्मेदार रचनात्मक विपक्षिका जो दायत को मिला है उसका हम निर्वाह करेंगे मेरा कमिट्मेंट है रचनात्मक सहयोग पिर्देश के हिद के लिए जहां जरूगत होगी मैं साथ ख़ड़ा नजरा होगा और जहां गर्बर लगेगी भाज जिस प्रखर रोध क्याब सकता होगी क्योंकि अब चौकेदारी करने की जिब्बेदारी हमारी है और हम चुब गैटने वालों में सुनी है कि यहार कहती है का अदमी नाराम कर लेगी यह तो ठीखें नहीं है आसे जूओ